जैसरिक्रिश मित्रों, मित्रो वास्तविक समी व्रिक्ष, जिसका वैज्यानिक नाम प्रोस्वपिस सिनेरेरिया है, तथा हर धर में इस व्रिक्ष की काफी मानेता है, क्योंकि यह पौधा प्रोस्पेरिटी अर्थात संपन्नता लाने वाला पौधा होता है, समी पापों को नश्ट करने वाली तथा सत्रों का विनाज करने वाली है यह वरिक्ष अमंगलों को दूर करने वाली और सिध्यों को प्रदान करने वाली है। जबकि राजस्थान में इसके छोटे पोदे को खेजरी तथा बड़ी विरिक्ष को खेजरा के नाम से जाना जाता है। तो इसमें बाई पिनेटली कमपाउंड लीफ पाया जाता है। मतलब वास्तविक समी में दूरी पिक्ष की सैयुक्त प्रकार की पत्तियां पाय जाती है। देखिए इस तरह की पत्तियों को हम बाई पिनेटली कमपाउंड लीफ काते हैं। इसमें यह वास्तविक समी का एक पत्ति है और यह बीर तरू यह नकली समी का एक पत्ति है। और यह दोनों बाई पिनेटली कमपाउंड लीफ है। यहां पत्तियों को अच्छे से समझने के लिए आपको थोड़ा ध्यान देना होगा। यहां यह संपुन रचना एक पत्ति है, यह भी एक पत्ति है और यह भी एक पत्ति है। तथा पत्ति का यह भाग एक पिन्ना या एक परणड़क कहलाता है। मतलब यह पूरा भाग एक परणड़क या पिन्ना है। देखिए, इन दोनों पत्तियों में पत्ति का यह भाग एक पिन्ना या एक परणड़क है। अब ध्यान देने मेरी बात यह है कि वास्त्विक समी में समाने तह एक पत्ती में दो जोड़े पंड़क या टू पेयर पिन्ना होते हैं. कभी-कभी किसी पत्ती में ये तीन जोड़ी भी हो सकते हैं, परन्तु तीन जोड़ी से अधिक कभी नहीं हो सकते हैं. देखिए इस वास्त्विक समी के एक पत्ती में दो जोड़ी पंड़क या चार पंड़क दिखाई दे रहे हैं जबकि नकली समी में पंड़कों की संख्या हमेशा तीन जोड़े से जादे होता है। आप खोती देखिए इस बीर तरू या नकली समी के एक पत्ती में दस जोड़ी पाणक उपस्थित हैं। अब इसकी पहजान का दूसरा जो महत्तपूर्ण लक्षणे वह है पत्ती के आधार भाग पर लगा हुआ इस्टिप्योल्स या अनुपाण। यहां देखिए ये वास्तविक समी वरिक्ष की साखा में एक पत्ती के आधार भाग पर दो दो छोटी पत्तियों के आकार के अनुपाण या इस्टिप्योल्स लगे हुए हैं। जबकि नकली समी में पत्ती के आधार भाग पर अनुपाण जैसी कोई रचना नहीं होती है। जबकि नकली समी के खाली भाग को जहां पर पत्तिया नहीं होती हैं। वो प्रिकल्स कहलाते हैं क्योंकि इनकी उत्पत्ती इपी डर्मन होती है। और इनको हलका सा प्रेस करनी पर ये काटे तने से पूरी तरह से अलग होकर हमारे हातों में आ जाते हैं। जबकि नकली समी या बीर तरू में ये काटे इतनी आसानी से अलग नहीं होते हैं। क्योंकि ये काटे थार्म कहलाते हैं और इनकी उत्पत्ती बाहरी सतह से नहोकर भीतर से अर्थात इनकी ओरिजिन कॉल्टिकल होती है। तथा ये थार्म तने की परवसंदियों पर उपस्थित होते हैं। वास्तविक समीब्रिक्ष के पहचान का चौथा महत्पून लक्षन इसके पुस्प होते हैं। जिसमें ऊपर की तरफ गुलाबी रंग के पुस्प और नीचे की तरफ पीले रंग के पुस्प होते हैं। मित्रों यदि आपको यह वीडियो जनकारी से भरपूर लगी हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवस्थि कर ले। धनिवाद जैस्री कृष्ण